असलाम अलेकुम प्यारे बच्चों, ब्रन मुंबई महानगर पाली का वशो क्लास में आप सबका खैल मगदम है दन मुंबई महानगर पाली का वशो क्लास की जाने से मैं शनास आप सब प्यारे बच्चों के लिए एक प्यारा सा मज़ेदा खुबसुरत वीडियो लेकर हाजिर भी हूँ इस वीडियो में बहुत सारी नई बाते आपको सिखने मिलेगे तो फिर चलते हैं एक नया वीडियो हर बार की तरह देखने के लिए और कुछ नहीं बाते सिखने के लिए जमात सुवम मजमुन अर्दू उन्वान आओ दस्तरखान बिचाएं मौलिमा शेख शेहनाज बिस्म ल्रह्मान रहीम शुरू ल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा महर्बान नहायत रह्म वाला है असलामो अलेकुम हम लोग दीन बर ल्लाह की नामतों बरकतों और रह्मतों का बहर पूर फाइदा उठाते हैं ल्लाह ने अपनी इतनी नामतों बरकतों से हमें नावाजा है कि हम लोग उसका जीतना शुक्र अदा करें वो कम है बचों हम दीन में कई काम करते हैं खाते हैं पीते हैं उठते हैं सोते हैं यह सबके लिए एक दुआ होती है तो कुछ लोग उस दुआओं को पढ़ते हैं और कुछ उन दुआओं को नहीं पढ़ते हैं कोशिश करें कि हम लोगो सारी दुआएं यादो सबसे पहले पानी जो हमारी बहुत ही जरूरी एहम बुनियादी चीजों में से है पानी के बेगारे हम लोग नहीं रह सकते हैं पानी पीते हैं तो आप लोग पानी कैसे पीते हैं खड़े रहकर बैठकर जैसे मर्जी वैसे पानी पीते हो आपको पता है पानी पीने के भी तरीके हैं जिसे पानी पीने की सुन्नते भी कहा जाता है दाएं हाथ से पानी पीना तो मैं आपको बताती हूँ पानी पीने का सही तरीका क्या करें हूँ मैं? आपको पानी पीने का सही तरीका बता रही हूँ इदम दिहान से सुनियेगा दाएं हाथ से पीना बैट कर पीना देख कर पीना देखकर मतलग जो पानी हम लोग पीते हैं वो पानी को पहले हमें देख लेना चाहिए वो देखना इसलिए जरूरी है बच्चों के पानी में कोई कच्चरा, कोई कीडा, कोई चीज ऐसी नहो जो हमारे जिस्में पानी के जरीए जाकर नुकसान पहुँचा सके इसलिए देखकर पानी पीना चाहिए पानी पीने से पहले बिस्मिल्ला पढ़कर पीना है पानी पीने से पहले हमें बिस्मिल्ला पढ़ना है तीन सांस में पीना अब आपने सोचें तीन सांस में पीना या नहीं क्या तीन सांस पहले ले लेना है फिर पानी पीना है जी नहीं बच्चों पहले हमें एक छोटा गुट पानी पीना है तो एक सांस में हुए पानी फिर दूसरी दफ़ा हमें थोड़ा बड़ा गुट पीना है तो यह दूसरी सांस हो गया फिर हमें पूरा पानी पीना है तो यह तीसरी सांस हो गया इस तरीके से हम तीन सांस में पानी पीते हैं और बच्चों पानी कुदरती चीज़े इसलिए इसे जाय नहीं करना चाहिए हमें उतना ही पानी लेना चाहिए जितना हमें पीना है और पानी पीने के बाद अलहम्दुलिल्ला कहना है क्या कहना है पानी पीने के बाद अलहम्दुलिल्ला बोलो मेरे साथ अलहम्दुलिल्ला वेरी गुड तो मैंने कितनी सुन्यते बताई पानी पीने की छे पहरी है दाएं हाथ से पीना नमबर दो बैठ कर पीना नमबर तीन देख कर पीना नमबर चार बिस्मिल्ला ही पढ़ कर पीना नमबर पांच तीन सांस में पीना नमबर छे, पीने के बाद, अलहम्दुल्ल्ला कहना इतना सबकी समझ में आ गया होगा अब अगली बार से, आइंदा से, आप लोग पानी इसी तरीके से पीने की कोशिश करेंगे तो छोटी छोटी बाते हैं, जिस पर हम लोग आमल करें तो हमारी कई सुन्यते मुकमल हो जाती है तो चलते हैं हम लोग सबक की तरफ ओहो, यहां तो एक आप नज़र आ रही है, और एक बच्ची नज़र आ रही है देखते हैं, आप बच्ची से क्या कह रही है? ये तस्वीरे देखकर बताओ, बच्चे क्या कर रहे हैं? जी, बच्ची ने जवाब दिया, जी एक बच्ची हाँ पर बैठी है, सामने खाना रखा हुआ है मगर खाना देखकर उसका चेहरा तो लग रहा है, पता नहीं क्या सोच रही है बच्ची, लेकिन आपा ने सवाल किया है किस से? उस बच्ची से, आपको पताए? इस बच्ची का नाम क्या है? पताएगा कोई या सलमा अब सलमा क्या जवाब देती है? सलमा को यह तस्वीर देखकर क्या लग रहा है? यह लड़की को खाना पसंद नहीं है शायद ऐसा लग रहा है ना खाना सामने लेकिन लड़की खाना नहीं चाहरी है इसका मत्तब कि आवा लड़की को खाना पसंद नहीं है सलमा को यकिन नहीं इसलिए उसने क्या का शायद ये लड़की को खाना पसंद नहीं है शायद ओहो यहां तो एक और बच्चा नजर आ रहा है कौन ही है आमीर आपा ने एक और तस्वीर दिखाई तो आमीर क्या जवाब देता है देखते हैं यह बच्चे बर्गर खा रहे हैं क्या खा रहे हैं बच्चे बर्गर खा रहे हैं आपको भी बर्गर बहुत पसंद है न मगर बर्गर ज्यादा नहीं खाना चाहिए यहाँ पर एक बच्चा नजर आ रहा है बच्चा क्या कर रहा है बच्चो कुछ दिखाई दे रहा है बच्चा खाना खा रहा है लेकिन खाना तो खा रहा है लेकिन कौन से हाथ से खा रहा है बाएं हाथ से खा रहा है सलमा क्या जवाब देती देखते हैं ये बच्चा बाएं हाथ से खाना खा रहा है अब आपा निकान खाने में एब निकालना बाएं हाथ से खाना खाना ये सही है अब जिनको खाना पसंद नहीं होता है तो वो खाने में क्या करते हैं वो लोग एब निकालते हैं एब निकालना अच्छा नहीं बना खाने का मूड नहीं है इसमें नमक कम है वो कम है तो हमें इसका मतलब है खाने में एब निकाल रहे हैं अब बाएं हाथ से खाना, खाना सही है क्या, सल्मा ने क्या जवाब दिया, जी नहीं, आपा ने का, खाने मैब निकालना, बाएं हाथ से खाना खाना, ये सही है, तो सल्मा ने का, जी नहीं, आपा ने फिर एक सवाल किया, सल्मा और आमिर से, फास्ट फूट खाना अच्छा ह अब ये fast food खाना क्या होता है जी यहां burger, pizza, cold ring यह सब क्या कहलाते है fast food खहलाते है तो ये खाना अच्छा है सर्मा ने कहा जी नहीं वामीर ने भी कहा बिलकुल नहीं बिलकुल नहीं यानि क्यैं बिलकुल सही नहीं है लेकिन कभी कभार हम लोग fast food का इस्तमाल कर लेते हैं लेकिन वो हमारे जिसम को नुकसान पोचाता है fast food याने कि junk food burger, pizza, cold drink junk food कैलाते हैं जो हमारे जिसम को नुकसाण पोचाते हैं फिया आपा ने समझाया कि क्यों नहीं खाना चाहिए क्योंकि हमारे जिसम को क्या करते हैं नुक्सान पहुंचाते है सबक नमबर छे आओ दस्तर खान बिचाएं दस्तर खान मालूम है न बच्चों किसे कहते हैं जी हाँ खाना खाने से पहले जो हम दस्तर बिचाते हैं जो कपड़ा बिचाते हैं उसे दस्तर खान कहते हैं ये नजम है और इसके शायर है माईल खेर आबादी हम लोग पहले कलीदी अलफाज देखेंगे दस्तर खान बच्चों आपको पता है मेरे पीछे आपको लफ्स बलफ्स दोराना है दस्तर खान बिचाएं बिचाएं मिल जुल खाना खाएं खाएं पहले बच्चे बहुत अच्छे इसी तरीगे से मेरे पीछे दोराते रहिए क्योंकि ये पढ़ लेने के बाद आप नजम बासानी पढ़ सकते हैं हाथ धोलो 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 बेकार बेकार बोलो बिस्मिल्ला भूला बरकत खोई दाएं दाएं यानिके सीधा बाएं यानिके बाया देखो हरगिज भूल छोटे लुकमे लाम के उपर बच्चों पेश हैं लुकमे खोब चबाना एब एब यानि बुराई निकालो खुश बाहम बोलो ये आपनों के लिए बिल्कुली नया लवज है बाहम अच्छा फर्ज शुक्र करें रब रब तो अब लोग पहली से ही पढ़ते आ रहें अब हम लोग अलफास बाहने देखेंगे मा लुक्मा किसे कहते हैं नीवाला नीवाला हम लोग जब खाना खाते हैं तो नीवाला बनाके मुह में डालते हैं तो हमेश हमें छोटे नीवाले बनाना चाहिए तो लुक्मा किसे कहते हैं नीवाले को कहते हैं एब एब का मतलब है बुराई बाहम बाहम का क्या मतलब है मिल जुलकर बो बाहम वेरी गुड इसका क्या मतलब है मिल जुलकर बच्चों अलफास माने भी देख लिए हम लोगों ने कलीदी अलफाज भी देख लिए अब हम लो नजम को बगार सुनेंगे तो तैयार हो जाएए नजम सुनने के लिए आओ दस्तर खान बिचाएं मिल जूल कर सब खाना खाएं भाई पहले हाँ तो धोलो खाते हुए बेकार न बोलो भाई पहले हाथ तो धोलो, खाते हुए बेकार न बोलो बिस्मिल्लाह जो भूला कोई, उसने सारी बरकत खोई दाएं हाथ से खाना खाओ, देखो हर्गिस भूल न जाओ छोटे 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 लुक में खाना, हर लुक में को खूब चबाना खाने में मत आईब निकालो, जो भी मिले खुश हो कर खालो खाने में मत अइब निकालो जो भी मिले खुश होकर खालो खुश खुश बाहम खाना अच्छा कुछ भूके उठ जाना अच्छा खुश खुश बाहम खाना अच्छा कुछ भूके उठ जाना अच्छा खाना खाकर फर्ज है सब का खाना खाकर फर्ज है सब का शुक्र करे सब अपने रब का अब हम लोग नजम को समझेंगे आओ दस्तर खान बिछाएं क्या ही ये दस्तर खान जिसमें तरह तरह के खाने रखे वे हैं हम लोग जब खाने के लिए बैटते तो हमारे घर में जितने भी खाने बनाए जाते हैं तो वो सारे खाने हम दस्तर खान पर सजा देते हैं जो भी खाना हम बनाते हैं घर में वो खाना हम लोग दस्तर खान पर बिछा देते हैं मिल जूल कर सब खाना खाएं दस्तर खान क्यों बिछता है ताके घर के तमाम अफराद मिलकर खाना खाएं आओ दस्तर खान बिचाएं मिल जुलकर सब खाना खाएं आपके घर में भी बिचता होगा ना दस्तर खान आपको पता है जिस तरह मैंने पानी की सुननेते बताई है पानी पीने का तरीका बताई है उसी तरीके से खाने की भी कई तरीके होते हैं आपको पता है खाने के तरीके नहीं न पहले हम लोग नजम समझ लेते हैं फिर मैं आपको खाने के तरीके भी बतलाओंगी क्योंकि इसी नजम में आपको खाने के कई तरीके समझ में आ जाएंगे भाई पहले हाथ तो दोलो खाते हुए बेकार न बोलो पहले हमें दर्स्तरखान बिछाने के बाद सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए हाथ दोलेना चाहिए और खाना खाते वक्त बेकार में बाते नहीं करना चाहिए जब जरूरत पढ़े ही तो बात करें नहीं तो हमें खाने के वक्त बाते नहीं करनी चाहिए दाइं हाथ से खाना खाओ, देखो हर्गिस भूल न जाओ हमें खाना कौन से हाथ से खाना चाहिए? दाएं, यानि कि सीधे हाथ से खाना चाहिए और ये हमें हमेशा याद रखना है, भूलना नहीं है चीज़ को अगर आपके दोस्तों में, सहलियों में, अगर कोई बाएं हाथ से खाना खाता है तो आप उसे रोकें टोकें और समझाएं कि बाएं हाथ से ना खाएं बलकि हमें खाना कौन से हाथ से खाना चाहिए दाएं हाथ से खाना चाहिए तो उनको वो चीजें समझानी चाहिए अगर आप में वो चीज है कि आप दाएं की जगा बाएं हाथ में खाते हो तो बच्चों, आज के बाद आपको अपनी आदत तोड़नी होगी ये बुरी बात है हमें खाने के आदाब का एहतराम करना है उसके मताबिक चलना है तो हमें कौन से हाथ से खाना है? दाएं हाथ से जिसे हम आम जबान में सीधा हाथ कहते हैं छोटे छोटे लुकमे खाना हर लुकमे को खूब चबाना लुकमा आपको पता चल गया है निवाले को कहते हैं जो निवाला बनागे हम लग में डालते हैं उसे कहते हैं लुकमा अब आपने किसी किसी को देखा होगा बहुत बड़े बड़े निवाले लुकमे बनाते हैं लेकिन हमें उस तरीके से लुकमा नहीं बनाना है वैसा निवाला नहीं है बलके हमें छोटा छोटा लुकमा बना के खाना खाना चाहिए और एक लुकमे के बाद फॉरण दुसरा लुकमा नहीं खाना है बलके हर लुकमा जो हमने मुँ में डाला है उसे बहुत ही अच्छे से चबाना चाहिए ताके वो अच्छी तरह से बारीक हो जाए और जब पेट में ढखेला जाए तो जल्से जल्स हजम हो और हजम होकर वो हमारे खून में तबदील हो यानि वो खाना पेट में जाकर किसमें तबदील होता है खून बनता है हमारे जिसम को ताकत देता है अगर हम लोग ऐसे ही लुकमा निगल लेंगे तो पेट भी खराब हो जाता है और जितना खुन हमारे जिस्में बनना चाहिए वो नहीं बनता जितनी ताकत हमको मिलने चाहिए वो नहीं मिल पाती तो बच्चों इसले हमेशा छोटे छोटे लुकमे बनाना है और हर लुकमे को आपको खूब चबाना है खाने में मत एब निकालो जो भी मिले खुश होकर खालो बचों खाने में हमें कभी भी एब नहीं निकालना चाहिए एब का मतलब आप जान चुके हैं बुराई जो भी खाना अम्मी पकाती है अक्से तो अम्मी आपकी पसंद का ही बनाने ही कोशिश करती है कभी कबार ऐसा होते हैं कि खाना लजीज नहीं हो पाता है तो आपको पसंद भी नहीं आता है तो आप खाना पसंद भी नहीं करते हैं कहते हैं कि यह है यह अच्छा नहीं बना वैसा है वैसा है तो आपको वैसा नहीं करना है खाने में अब नहीं निकलना है यह बहुत ही बुरी बात है तो जो भी खाना मिरे उसमें अब नहीं निकाले और बलके खुश होकर खाना है क्योंकि Allowing की दीवी बहुती बड़ी नेहमत है हमारे दियैं सोचो अगर All right हमें अपनी नेहमतों से नहीं नवास दा तो आज हमें ना पानी मिल्ता ना खाना मिलता ना कपड़े मिलते ना इगर ना माबाब कुछ भी नहीं होता इसलिए अल्ला ताला जो भी दे खुश रहे उसमें खुश खुश बाहम खाना अच्छा कुछ भू के उठ जाना अच्छा कैसे खाना खाना चाहिए? खुश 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 का मतलब क्या? हस हस कर जी नहीं जो भी सामने आए उसे बहुत ही खुशी के साथ अच्छे से खाना चाहिए और साथ में बैठ के बाहम खाना अच्छा यानि बाहम यानि के साथ में बैठ कर खाना चाहिए साथ में बैठ कर अक्सर ऐसा होता है के भाई बेहनों में जगड़े होते हैं वो साथ में बैठते नहीं अगर साथ में बैठ गए तो जगड़ते रहते हैं तो ऐसे नहीं करना चाहिए बलकि हमें खुश खुश बाहम यानी मिल जूल कर खाना चाहिए और कुछ भूके उठ जाना अच्छा इसका मतलब क्या भूके उठ जाना है जी नहीं बच्चो हम रहे जब खाना खाते हैं जब हमें लगता है कि ने हम दो निवाले और ज्यादा खा सकते हैं जिसके बाद हमारा पेड़ी दम भर जाएगा तो वो दो निवाले आपको नहीं खाने हैं बलके थोड़ा सा पेट खाली रखना है और वैसे ही आपको ऊड़ जाना है लेकिन अपनी प्लेट में खाना उतना ही लेना है जितना आपको खाना है और खाने का एक और तरीका है बचो अगर साथ में खा रहे हैं तो आप सिफ और सिफ अपने तरफ से ही खाएंगे, भाई बैनों के, या बू या अम्मी की तरफ, हाथ बढ़ा कर नहीं खाना है, थाली का जो हिस्सा आपके सामने आए, आप वही हिस्से से खाना खाएं, और आपको तो पता है, लुकमे कैसे लेने हैं, छोटे छोटे, कैसे खाना है लुकमे, छोटे छोटे लुकमे खाना है, हर लुकमे को क्या करना है, खूब चबाना है, वेरी गुल, तो खुश-खुश, मिलजूल कर खाएं, और जब पेट भरने पर आएं, थोड़ा सा पेट खाली रहें, तो उड़ जाएं, खाना खाकर फर्ज है सब का, शु अब हमने खाना खा लिए, और फॉरन उड़ जाते हैं, हाथ दोने के लिए, तो बच्चों, ऐसे नहीं करना है, आपको खाना खाने के बाद, ये आपका फर्ज बन जाता है, उस रब का शुकर अदा करें, जिसने हमें इतने अच्छी नैमतों से, खानों से नवाज़ा है, तो खाना खा का हमारा फर्ज ग्या बन जाता है, कि हम अपने रब का शुकर अदा करें, कि उसने हमें इतना लज़ीज खाना खिलाया, शुकरिया बच्चों, फिर मिलेंगे इस नजम के अगले सेशन में, टाके ये वीडियो जिस मकसद से बनाए जा रहे हैं, वो मकसद हमारा पूरा हो, बच्चे इससे भरपूर पाइदा उठा सकें, और बेल आइकन क्लिक करना ना भूले, टाके जितने भी वीडियो हम लोग नए बनाते हैं, आप तक सबसे पहले पहुँच जाएं, और डिस्क्रिप्शन में एक फिडबेक फॉर्म दिया गया है, इसकी लिंग दी गई है, आप उस लिंग को क्लिक करें, और फिडबेक फॉर्म भरें, और सब्मेट करें, उम्मीद करती हूँ, आप सब बच्चों को ये वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा, और बहुत जाली नहीं मालूमात भी मिली होगी, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना बुलें, ताकि हर नया वीडियो आप तक पहुंचें, और आप उसका भरपूर फाइदा उठा सकें, तो फिर मिलते हैं अगरे सेशन में, दबते के लिए, अला हाफीज!